नमस्ते दोस्तों, तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग जानते हैं कि क्रोध है क्या और क्रोध की उत्पत्ति कैसे होती है। तो चलिए पहले जानते हैं कि क्रोध क्या है। तो क्रोध किसी भी व्यक्ति की वह अवस्था या स्वभाव है जिसमें मनुष्य बिना सोचे समझे दूसरों से नापसंद व्यवहार करता है और फिर इसके पश्चात उसे उसके किए हुए पर पछतावा होता है, क्योंकि वह शांत चित्त से भी उस समस्या का समाधान कर सकता था। तो अभी हम लोग जाने कि क्रोध क्या है। अब हम लोग जानेंगे कि क्रोध की उत्पत्ति कैसे होती है। तो क्रोध की उत्पत्ति होती है किसी भी विषय या वस्तु का चिंतन करते रहने से, और विषयों का चिंतन करते रहने से मनुष्य में आसक्ति की उत्पत्ति होती है। आसक्ति का मतलब है मोह, लोभ, लगाव या फिर प्रेम। विषयों में आसक्त रहने से कामना अर्थात भोग करने की इच्छा उत्पन्न होती है। किसी भी विषय वस्तु को भोग करने की इच्छा उत्पन्न होती है और जब कामना में बाधा आती है तो मनुष्य में क्रोध का उत्पत्ति होती है, मनुष्य में क्रोध का भाव आता है। समझ गए हैं? अच्छा, आशा करता हूँ कि समझ गए होंगे। समझ गए होंगे तो एक लाइक दे दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।